Multi Kitchen Pune में बन रही है Gudi Padwa special recipe Shrikhand recipe. एक recipe में चार फ्लेवर हमने आपको यहाँ दिखाया है। श्रीखंड का पानी कैसे छानना है, चक्का कैसे बनाना है, चक्का कैसे बन जाता है, इसे कैसे रात भर रखना है और फिर इसे फेंटना कैसे है। यहाँ तीन तरीके हमने आपको बताए हैं, एक करची से, हाथ से और छन्नी से, वो भी बिना कौन सा कलर यूज किए हुए हमने यहाँ आपको चार फ्लेवर में श्रीखंड की recipe तैयार की है। तो चलिए शुरुआत करते हैं recipe के लिए multi kitchen Pune special shrikhand recipe. Shrikhand बनाने के लिए सबसे पहले यह हमने Full Fat वाला एक लीटर दूध लिया है। इसे गर्म करके हमने ठंडा कर लिया है। दूध को इसमें डाल देंगे एक टीस्पून दही। ये खट्टा दही नहीं होना चाहिए, बिना खट्टा वाला दही हमने यूज किया है। और इसे अच्छी तरह तीन मिनट राउंड में ही राइट से लेफ्ट मिला लेंगे ताकि हमारा दही अच्छा बने। इसलिए ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, ये टिप है आपके लिए। तीन मिनट इसे right to left round shape में हिलाना है, फिर इस पर ढक्कन रख देंगे और छः से आठ घंटे के लिए दही जमा होने देंगे। तैयार हुआ हमारा दही, आप देख सकते हैं कितना सुंदर ऐसा दही हमारा बना है। अभी इसी दही को हम चक्का बना लेंगे। इसके लिए सबसे पहली प्रोसेस है, हमने यहाँ बाउल लिया है, बाउल में रख दी है छन्नी। छन्नी के ऊपर रख देंगे कॉटन का मसलिन क्लॉथ भी कहते हैं इसे, कॉटन का पतला वाला कपड़ा, और इस पर डाल देंगे पूरा दही। इसमें ही दही डाल देंगे। एक लीटर ये दही हमारा तैयार हुआ है। एक लीटर दूध से Full Fat वाला दूध हमने यहाँ यूज किया है। और पूरा दही डालने के बाद इस कपड़े को उठाकर इस कपड़े को अच्छी तरह हम गांठ मार देंगे। इसको गांठ लगानी है, नॉट मार देंगे और फिर अपने आप इस दही में से पानी टपकता जाएगा, छन्नी से बाउल में गिरता जाएगा। आप देख सकते हैं किस तरह पानी गिर रहा है बाउल में। अभी हम इसे नॉट मार, इसके ऊपर हम वजन रख देंगे। मैंने यहाँ ट्रिक की है, इसे नॉट मार दी है और इसके ऊपर एक डिश रख देंगे हम। डिश के ऊपर मैंने पत्थर रख दिया है। अभी हम इसे पूरी रात के लिए इसका पानी पूरा निकल जाए इसलिए इसे ऐसा ही रखने देंगे। आप देख सकते हैं पानी किस तरह इसका निकल रहा है। धीरे धीरे पूरी रात रख देंगे तो इसका पूरा पानी निकल आएगा। आप देख सकते हैं पानी निकल रहा है। पूरी रात हमने रख दिया था, अभी सुबह हो गई है। अभी हम ये पत्थर भी उठा लेंगे, डिश भी उठा लेंगे। ये पानी देखिए किस तरह निकल चुका है। इस पानी से हम चावल में भी इसे पका सकते हैं और इसकी कढ़ी भी बना सकते हैं। ये इतना प्रोटीन से भरपूर पानी होता है, हेल्दी होता है। इसकी कढ़ी भी हम बना सकते हैं। तो इसे साइड में रख देंगे और हमारा चक्का कैसे बना है श्रीखंड के लिए वो देखते हैं। नॉट खोल देंगे हम।
कपड़े की नॉट खोलने के बाद फिर हम देखेंगे हमारा चक्का रेडी है। हम फिर इसका श्रीखंड बना लेंगे। ये बहुत ही आसान ट्रिक है, पारंपरिक ट्रिक हमने यहाँ आपको दिखाई है। और इस वीडियो में आपको पारंपरिक ट्रिक के साथ जो श्रीखंड के फ्लेवर है, वो फ्लेवर, चार फ्लेवर हमने आपको यहाँ दिखाए हैं। श्रीखंड पूरी तरह अच्छा निकल चुका है। अभी यहाँ हम इसे मसल लेंगे, अच्छी तरह इसे महीन बनाएँगे। मैंने यहाँ तीन तरीके आपको दिखाए हैं। एक करची के साथ हम इसे महीन बना सकते हैं। करची की सहायता से करची की पीछे वाले साइड से हम इसे महीन बना सकते हैं। और दूसरी ट्रिक है, हम हाथ से भी इसे मसल सकते हैं। हाथ से भी अच्छी तरह इसे मसला जा सकता है चक्के को, श्रीखंड को, ताकि इसके अंदर के सारे पार्टिकल्स जो कण है वो निकल जाए और पूरा महीन ऐसा श्रीखंड हमें मिले। और फिर और एक ट्रिक है, जो हमारी आटे की छन्नी होती है, उस छन्नी को मैंने लिया है और उस आटे के छन्नी के ऊपर हम श्रीखंड को डाल के, चक्के को डाल के इस तरह इसे मसल देंगे तो तुरंत ही आसान तरीके से हमारा श्रीखंड महीन ऐसा आप देख सकते हैं निकल आता है। बस कुछ ही सेकंड में। ये बहुत ही आसान ट्रिक है। यहाँ मैंने आपको तीन ट्रिक बताई है। आपको जो ट्रिक आसान लगे उसी ट्रिक से आप ये श्रीखंड निकाल लीजिए। महीन ऐसा श्रीखंड हमारा निकाल के तैयार है पूरा का पूरा। अभी हम इसके फ्लेवर बनाएंगे। जैसे कि वीडियो के शुरुआत में ही मैंने कहा आपको, इसमें एक recipe में मैंने चार फ्लेवर आपको दिखाए हैं। मार्केट में खरीदने जाने की जरूरत नहीं है, इतने आसान तरीके से। यह हम पूरे श्रीखंड में बस थ्री फोर्थ कप ही चीनी मिलाएंगे, ताकि यहाँ हमने आगे आप देख सकते हैं वीडियो में और एक स्वीट चीज का यूज किया है। थ्री फोर्थ कप चीनी मिलाने के बाद इसे फास्ट ऐसा फेंट लेंगे अच्छी तरीके से। Icing Sugar मैंने यहाँ थ्री फोर्थ कप यूज की है और फिर मिलाने के बाद ये बहुत ही महीन ऐसा तैयार हो जाता है। ये Simple Flavour में श्रीखंड हमारा तैयार हुआ। ये है हमारा पहला फ्लेवर, पहला फ्लेवर श्रीखंड का। और ये है दूसरा फ्लेवर, इलायची वाला फ्लेवर। इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे एक टीस्पून और इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। इलायची वाला श्रीखंड हुआ। हर एक किसी को अलग-अलग फ्लेवर पसंद होते हैं, तो सोचा क्यों ना आपको एक ही recipe में चार फ्लेवर दिखाए जाए। और यहाँ मैंने थ्री से चार टीस्पून दूध लिया और दूध में केसर की कलियां मिला के दो घंटे पहले मैंने रख दी थी और वो केसर वाला दूध मिक्स करके केसर वाला श्रीखंड भी हमारा तैयार हुआ। कौन सा भी कलर हमने यहाँ यूज नहीं किया है।
आर्टिफिशियली हमने यहाँ बनाया है बिना कलर के। या ये केसर वाला फ्लेवर वाला श्रीखंड तैयार हुआ। अभी तैयार करेंगे मैंगो फ्लेवर वाला श्रीखंड। यहाँ मैंने मीठा आम लिया है एक, इसे पल्प निकाल लिया है और इसे अच्छी तरह मिक्स किया है। तैयार हुआ हमारा मैंगो श्रीखंड। इसे मराठी में आम्रखंड भी कहते हैं। तो देखिए कितना सुंदर कलर आया है। हमने ना किसी प्रकार का कलर यूज किया है और बस केसर से, इलायची से और मैंगो से ये तैयार हुए हमारे चार फ्लेवर श्रीखंड के। इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। सर्विंग बाउल में देखिए कितना फ्लफी बना है, कितना सुंदर बना है। इसे आप फ्रिज में रखकर सर्व कर सकते हैं। इसे अभी हम डेकोरेट भी करेंगे कि अगर आपको मेहमानों के सामने रखना है, गुड़ी पाड़वे के लिए नैवेद्य के रूप में रखना है, तो इसे डेकोरेट तो करना चाहिए। इसे हमने पिस्ता और केसर की कलियों से डेकोरेट किया है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर वीडियो पूरा अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। Multi Kitchen Pune चैनल को फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे जरूर जरूर फॉलो कीजिए। रेसिपीज देखते रहिए, खाते रहिए, खुश रहिए। हैप्पी गुड़ी पाड़वा।